अज हमारे नव संकल्प चिंतन शिविर का दूसरा दिन है और उम्मीदों से कहीं कहीं जादा जो नतीजे दिख रहे हैं हैं लोगों की बात में जिस तरह से खुल कर लोग यहां बात कर रहे हैं असली जो कॉंग्रेस की भावनाएं हैं वो सब शेयर कर रहे हैं आपस में चर्चा कर रहे हैं एक तरह का संकल्प तो है ही त्योहार सा है लोगों के दिमाग में एक उम्मीद है और पूरे जोश से भर कर लोग फिर से तयार हैं देश को देश की संस्कृती को देश की सभ्यता को बचाने के लिए और जो समविधान के मुल्य हैं उनको बचाने के लिए और देश में जो विमर्ष चल रहा है उसको फिर से पुनरस्थापित करने के लिए क्या है वो विमर्ष उसको हटाना है वो विमर्ष इस देश का विमर्ष हो ही नहीं सकता, वो एक पार्टी का विमर्ष है और उस पार्टी के विमर्ष में हम देश की मुल्यों का शिकार होते वे नहीं देख सकते आज यह देखकर बड़ी खुशी होती है कि हम सब कॉंग्रेस जन देश के कोने कोने से आए हुए कॉंग्रेस जन जिस उत्साह और जोश के साथ अपने सुझाव दे रहे हैं ये कॉंग्रेस पाटी 133-35 साल पुरानी पाटी ऐसे ही नहीं हुई है संघर्ष करते वो हुई है आज हम सब फिर से संघर्ष के पत पर जाने को तयार हैं जै हिंद जै कॉंग्रेस